वालेकुम बच्चों आज हम अपने एपरिल के स्लेबर्स का चैप्टर नमबर टू करेंगे जो यूनिट नमबर टू में से है उसका पहला चैप्टर है वूई नीड फूड इसके हम आज क्वेश्चन आंसर करेंगे क्वेश्चन आंसर करने के लिए सबसे पहले हम पेजड़ी कर लेंगे ठीक है सबसे उपर आपने लिखना है यूनिट नमबर टू उसके नेक्स लाइन पर आपने लिखना है वी नीड फूड चैप्टर का नेम लिखना है ठीक है उससे नेक्स लाइन पर आपने लिखना है ट benefits का मतलब क्या होता है? 5 ठीक है? ये question आपका अगर एक line के उपर ना आए तो आप अगली line पे जा सकते हो ठीक है? next line पे आपने लिखना है answer और फिर उससे next line पे आपने answer लिखना start करना है food gives us energy food हमें energy देता है food helps us to grow food हमें बढ़ने में मदद देता है grow का मतलब क्या होता है? बढ़ना F.O.O.D. food G.I.V.E.S. gives food gives us us food gives us E.N.E.R.G.Y. energy food gives us energy F.O.O.D. food H.E.L.P.S. helps food helps us us food helps us T.O.2 food helps us to G.R.O.W. grow food helps us to grow उसके बाद आपने next line पर लिखना है question 2 और फिर उससे next line पर आपने question लिखना start करना है name some food which come from animals उन दो food के नाम लिखें जो हम animals से लिते हैं ठीक है उससे next line पर लिखना है आपने answer और फिर उससे next line पर आपने answer लिखना start कर देना है E, G, G, Egg, Milk, Meat, Etc अंडे, दूद, गोष्थ, वगईरा E, G, G, Egg, M, I, L, K, Milk, Egg, Milk, M, E, A, T, Meat, Egg, Milk, Meat, Etc question number 3 लिखना है फिर आपने next line पर उससे नीचे लिखना है अपने question name some food which come from plants उन food के नाम लिखें जो हमें प्लांट से मिलते हैं जो हमें पोदों से मिलती है खुराक उनके नाम लिखना है answer लिखना है next line के उपर और उससे next line पर आपने answer लिखना start कर देना है R, I, C, E, Rice, P, E, A, S, Peas, B, E, A, N, S, Beans, Etc rice, peas, beans, Etc क्लिए 가지 करें जो हमें झाणता है